एक्तम फूली फूली और खस्ता यह देखिए आपको ऐसे ही समझ में आ रहा होगा कि इतनी बढ़िया पूडी बनके तयार हुई है साथी में बहुत जारा तेल भी नी सोका है अलो आज में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ पालक की पूड़ी की बहुत ही जादा सिंपल और टेस्टी रेसिपी इतनी टेस्टी बनेगी कि आप इसको बिना किसी सबजी अचार के साथ भी खा सकते हैं साथी में इसमें हमें पालक को उबालने का जंजट भी नहीं है साथ ही इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि किस तरह से आपको एकदम खसता और फूली फूली पूड़ी बना सकते हैं तो चलिए फटा-फट बनाना शुरू करते हैं यहां पर मैंने ले लिए एक गड़ी पालक की को मैंने अच्छे से साफ पानी से दो लिया है और साथी में इसकी डंडिया वगेर पी जादा नहीं काटी है क्योंकि हम बिल्कुल पॉष्टिक पूड़ी बनाने वाले हैं तो यह इस तरीके से हम तोड़ करके मिक्सी के जार में डाल देंगे और साथी में बिल्कुल थोड़ आसा एक दो चमच के करी पानी डालके इसको बढ़िया तरीके से पीस के प्यूरी बना लेंगे तो ये देखिए इस तरीके से ये पूरी बन करके तयार हो गई है एकदम ग्रीन ग्रीन इसको हम अलग बाउल में निकाल लेंगे इसे हम अलग कर लेते हैं अब हम बनाएंगे एक चटपटा मसाला जिसके वज़े से पूरी एकदम बढ़िया बनेंगी और बहुत ही जादा ट करेंगे जिससे की पूरी एकदम हरी बनी रहेंगी इसलिए जितना भी तीखापन आपको लेके आना है वह अपने इसाब से कम्याजादा कर सकते हैं इसको साथ ही में एक यहां पर मैंने रफली काट करके प्याज ले लिया है अगर आप याज ना खाते हो तो इसके भी कर सक करता है तो जरूर से अट कीजिएगा उसके बाद इसके अंदर थोड़ा सा हम पानी डालेंगे और इसको हम पीस करके तयार कर लेंगे इसका भी हम पेस्ट बना लेंगे तो यह देखे इस तरीके से इसका पेस्ट बनके तयार हो गया है अब हम चलते हैं आटा लगाने की प पूजी यानि की रवा ये बारिक वाली सूजी में यूज कर रही हूँ अपके पास अगर नॉर्मल वाली सूजी है तो आप उसको मिक्सी में डाल के हलका सा चला लेंगे तो इस तरीके से बारिक सूजी तयार हो जाएगी और साथ ही में इसका स्वाद और जादा बढ़ाने क पहले सारी ड्रा इंग्रीडियंस को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह अच्छे से मिक्स हो गया है अब यह जो हमने पालक की प्यूरी वनाई थी उसको इसके अंदर हम डाल देंगे और साथी में जो हमने धनिया बगेर डाल के मसाला वनाया है वो भी हम इसके अंदर डाल करना है जिस तरह से हम पूडियों के लिए बनाते हैं अगर आपको जरुवत लगे तो आप इसमें बाद में पानी मिक्स कर सकते हैं थोड़ा सा हमने इसके अंदर पालक कच्छी ही डाली है क्योंकि जब हम पूडियों को फ्राई करते हैं उस टाइम पर भी पालक अराम से पक पानी के जरुत लग रही है तो मैं थोड़ा थोड़ा पानी मिक्स कर रही हूं और इसको मैं आटा लगा करके तयार करते हूं तब तक आप लगों से छोटी से रिक्वेस्ट इसी तरह की टेस्टी रेसिपीस देखने के लिए अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चल्दी वीडियो के नीचे इस लाल रंगे सब्सक्राइब बटन को दबाएं उसके बाद इस घंटी को दबाना है ऐसा करने से जब भी मैं कुई नया वीडियो डालूंगी आपके पास तुरहनत एक नोटिफिकेशन आ जाएगा सब्सक्राइब जरूर कर कर देंगे इसके उपर इस तरीके से हम चिकना कर लेंगे आटे को अब इसको ढग देंगे और ढग करके इसको 15 मिनिट के लिए रेस्ट होने देंगे जिससे कि हमने जो सूजी डाली है और बेसन डाला है वो अच्छे से फूल जाएगा और मसालों का फ्लेवर भी ज्यादा अच्छा हैगा तो यह देखिए 15 मिनिट हो गए है अब इसको हल्क असा हम और मसल लेंगे मसलने के बाद में अब हम इसके छोटे-छोटे से पेड़े तयार करेंगे इस तरीके से पहले में इसका लॉब जैसा बना लूँगे और इस तरीके से छोटे-छोटे हम पेड़े तयार करेंगे निम्बू के साइज के यह देखिए इस तरीके से अब एक पेड़ा लेकर के थोड़ा सा ओइल अप्लाई करेंगे हम इस पर भी आप बेलने वालाती में थोड़ा सा बेलन पे भी ओईल लगा लें इस तरीके से इसको हम गोल-गोल बना लेंगे थोड़ा सा म यहां पर हमें तेल चाहिए बिल्कुल अच्छे से गरम यह देखिए इस तरह से थोड़ा सा आठा डाल के देखिए बिल्कुल जल्दी से यह ऊपर आ गया यह देखिए बस इतना गरम हमें तेल चाहिए अब पूडी हम इसके अंदर डाल देंगे अराम से और उसके बाद इस बात का जरूर दियान रखें, तेल बहुत अच्छे से गरम होना चाहिए, अगर तेल ठंडा हुआ, तो पूड़ी जो है, वो ओइल सोक कर लेगी और फूलेगी नहीं, इसलिए तेल को अच्छे से गरम हो जाने दें और उसके बाद ही पूड़ीों को सेखना शुरू करें साथी में ये थोड़ा थोड़ा ओईल आप पूड़ी के उपर डालेंगे ना, इसकी वज़े से पूड़ी बिल्कुल अच्छे से फूलेगी, ये ट्रिक आप भटूरे के साथ में भी ट्राय कर सकते हैं, अगर आप भटूरे वगरा बना रहे हैं, इस तरीके से अगर आप पूड़ी को डालते हैं, उस टाइम पर जो नीचे साइड रहती है, वो हमें कम पकानी होती है, और जो पलटने के बाद नीचे साइड आती है, उसको हम जाधा पकाएंगे, तो पूड़ी ये जाधा देर तक क्रिस्पी बनी रहेंगी, इसी तरीके से मैंने पहले भी पालक वो भी बहुत ही टेस्टी बनती है, साथी डिफरेंट तरीका है, बनाने का आप ज़रू ट्राय कर सकते हैं उसको भी, ये देखिए पूड़ी ये बनकर के तयार है, इन्हें हम निकाल लेते हैं, और इसी तरीके से आप बाकी की पूड़ी भी बना लें, तो ये देखिए साथी में फूलती भी नहीं अच्छे से, देखिए आप देख सकते हैं, बिल्कुल ओयली नहीं है, और मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, देखिए कितना खसता और एक्तम क्रिस्पी हुई है, इन पूड़ीों को आप हलवाई स्टाइल आलू की सबजी के साथ सर्फ कर फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाबाई